राजनीतिक बयानबाजी में एक बार फिर से rakhi sawant का नाम घसीटा गया है। उत्तर प्रदेश के विधानसभा अध्यक्ष हृदय नारायण दीक्षित ने एक बयान दिया है और कहा है कि अगर कोई कपड़े उतारने से महान हो जाता तो rakhi sawant भी महान हो जाती। पहले उन्होंने गांधी का नाम लिया और इसी रॉ में वो rakhi sawant का भी नाम ले लिया उन्होंने। इस वक्त मेरे साथ मौजूद है खुद rakhi sawant. इस बयानबाजी पर आप क्या कहेंगी कि कपड़े उतारने से कोई महान हो जाता तो rakhi sawant भी महान होती, इस तरह का बयान हृदय नारायण दीक्षित ने दिया है।
सर पहली बात आ, मुझे ऐसा घृणा आती है ऐसे लोगों से। महान तो इन्होंने कर दिया ना, जहां गांधी जी बाप, गांधी बापू महान, मेरा नाम लेके मुझे महान कर ही दिया इन्होंने खुद ही। आप खुद देखिए, इनकी दाल रोटी नहीं गलती क्या है जब तक ये लोग मेरा नाम नहीं लेते, you know मेरे नाम का इस्तेमाल करते हैं दिन रात। जितना मुझे लगता है ईश्वर का नाम नहीं जपते होंगे ये लोग, मेरा नाम जपते हैं, तो इन्होंने मुझे खुद ही महान कर दिया।
कितनी आहत हैं इस बयानबाजी से आप, कितनी नाराज हैं आप, क्योंकि कॉन्टेक्स्ट कुछ और होता है और आपका नाम बीच में आ जाता है।
इनका मुद्दा इनका मुद्दा इनका मैनिफेस्टो सिर्फ rakhi sawant थी। इनको जन ये इनको देश के लिए कोई काम नहीं करना है, देश की जनता के लिए कोई काम नहीं करना, बोल बच्चन करके इनको सिर्फ सुर्खियों में रहना है और देश की महिला को बस इनका बस चले तो ये महाभारत में हुआ था ना द्रौपदी के साथ उनके वस्त्र उतारना, तो इनका बस चले तो देश के हर हर महिलाओं के साथ कोई लोग ऐसे ही करे जैसे ये लोग कैसे नंगेपन पर उतर आए हैं कि कपड़े उतारने से कोई महान नहीं होता। अब कपड़े उतारूं या कपड़े पहनूं ये मेरी निजी जिंदगी है। हम बॉलीवुड में हैं, वो पूरे कपड़े पहन के अपने बैठे हैं ना समाज में, काम कर रहे हैं तो करें, हम उनको छेड़ने नहीं जाते, वो हमें क्यों छेड़ रहे।
आए दिन महिलाओं
लगता है ये भी कपड़े पूरे पहन के ही नहाते होंगे।
आए दिन आए दिन महिलाओं के कपड़ों को लेकर, उनके पहनावे को लेकर तरह तरह की
बॉडी शेमिंग, उन महिला के कपड़ों को लेकर, महिलाओं के मेकअप को लेकर इनकी टिप्पणियां देश के लिए नहीं है, देश के गरीबों के लिए नहीं है, देश देश के युवा पीढ़ी के लिए नहीं है। इनकी टिप्पणियां सिर्फ और सिर्फ महिलाओं के लिए है और शेम ऑन देम।
काफी अपमानजनक भी है ना, अगर नारियों महिलाओं के बारे में कहा जाए तो ये काफी अपमानजनक भी है कि किसी भी महिला के चरित्र को उसके कपड़ों तक सीमित कर दिया जाना और उसके कपड़ों से जज किया जाना, ऐसा मानती है आप?
आप देखिए ना, ये ऐसे ये अगर ऐसे एक महिला का रिस्पेक्ट नहीं करते, ऐसे मंत्रियों को कौन वोट देगा? ये तो ये भूल जाते हैं कि ये लोग, इनको लगता है कि ये ब्रह्मचारी है, इनके घर में महिलाएं नहीं है, ये आसमान से टपके हैं, किसी की माँ की कोख से इन्होंने जन्म नहीं लिया। तो अप, मतलब इनका ऐसा है कि अपने घर में अपनी उनकी महिलाओं को सुरक्षा सुरक्षित रखे, पड़ोसियों की महिलाओं को, देश की महिलाओं को महिलाओं को ये लोग गालियां दे।
तो अप, अपमान तो लगता ही है कहीं ना कहीं। हर दो दिन के बाद कोई उठ के rakhi sawant का नाम ले लेता है। मतलब आप सोचो कि मैं इनके लिए कितने मायने रखती हूँ, घर घर में बसी हूँ। जैसे कहते हैं ना, हर हर मोदी घर घर मोदी, वैसे हर हर राखी घर घर राखी, अब ऐसा हो गया है। <laughs>
अभी कुछ दिन पहले ही नवजोत नवजोत सिंह सिद्धू ने भी एक नवजोत सिंह सिद्धू को लेकर भी एक बयानबाजी हुई थी। आप नेता जो राघव चड्ढा हैं, उन्होंने कहा था कि पंजाब पॉलिटिक्स के rakhi sawant है नवजोत सिंह सिद्धू, उस पर भी आपने काफी नाराजगी जताई थी। एक बार फिर से बयानबाजी हुई है आपके खिलाफ।
मैं आपको उसके लिए जवाब दे चुकी हूँ कि इनकी मानसिकता को इनको समझना पड़ेगा भाई, सबको साथ में लेके चलना, हम मुट्ठी होता है ना कि आप हमारा फील्ड आप देखो, अगर वो जो नेता जो हमारे बारे में बोलते हैं वो हमारे फील्ड में होते तो वो क्या करते, क्या करते। उनका फील्ड अलग है, हमारा फील्ड अलग है। मैंने तो कभी उनका नाम लिया नहीं है, उनकी बेइज्जती नहीं की, मैं तो सबकी इज्जत करती हूँ, हाँ, क्योंकि मैं भारत देश की नागरिक हूँ, संविधान को जानती हूँ, मैं सबके रिस्पेक्ट करती हूँ, मैं किसी की बेइज्जती करने के लिए पैदा नहीं हुई हूँ। इनको कौन अधिकार दिए हैं कि ये मेरा नाम ले, इनको कौन अधिकार दिए हैं कि ये मेरी बेइज्जती करे। बेइज्जती करने के लिए तो देखिए इज्जत कमाने को बहुत वक्त लग जाता है। बेइज्जती की एक सेकंड में अभी मैं कुछ बोलूंगी नहीं, उनकी बेइज्जती हो जाएगी, लेकिन मैं इनके जैसे नहीं बनूंगी।
और राघव चड्ढा के बयान के बयान का आ, मतलब ऐसा निकलता है कि वो जोकर ही ठहरा रहे थे नवजोत सिंह सिद्धू को और आपका नाम घसीट दिया, मतलब आपको भी वो जोकर ही ठहरा रहे।
अरे कम से कम ठीक है, मुझे जोकर ठहरा ठहराया, नवजोत सिंह सिद्धू को ठहराया, ठीक है, हम जोकर ही सही, लेकिन हम जोकर मतलब कहता है जोकर सारा जमाना है ना, आधी हकीकत आधा फसाना, तो भाई जोकर तो सबको हंसाता है, ये नेता तो सबको रुलाते हैं खून के आंसू। हाँ आप बताइए ना, ये तो ये तो ये क्या कर रहे हैं, ये तो देश पे दाग हैं ये सब नेता, कैसे बने, इनको कौन बनाया नेता?
बस एक एक एक, एक चीज और कि अब इस तरह की बयानबाजी दो दिन में दो बार ऐसी बयानबाजी सामने आई है। आ, आ,
अभी धीरे धीरे और आएंगे। और मेरा, मैंने कहा ना, हर हर राखी घर घर राखी,
तमाम नेताओं से आप आप तमाम नेताओं से क्या अपील करना चाहेंगे इस तरह से वो आपके संघर्ष को, आपने जो संघर्ष किया है उसको उसको नेग्लेक्ट कर।
ये नहीं समझ पाएंगे मेरा संघर्ष सर, ये लोग मेरा संघर्ष समझ नहीं पाएंगे। एक लड़की का, एक ऑर्थोडॉक्स फैमिली से लड़की आई हुई, मेरे पिताजी पुलिस में, मेरी माँ आया हॉस्पिटल में, एक गरीब परिवार चौल सिस्टम से लड़की उठ के आई है, अपने पैरों पे खड़े रहना चाहती है, बॉलीवुड में अपना पैर जमाना चाहती है, कुछ करना चाहती है, लेकिन ये लोग हमारा मजाक उड़ाते हैं।
अब मैं इनको भगवान भरोसे छोड़ देती हूँ, जनता भरोसे।
और ऐसा हो रहा है कि
मैं इन नेताओं को जनता भरोसे और भगवान भरोसे छोड़ देती हूँ, क्योंकि कोई ना कोई ईश्वर का बेटा या बेटी मेरे लिए खड़ा होगा और मेरे लिए जरूर लड़ेगा।
और ऐसा भी नहीं है कि किसी एक पार्टी का नेता टारगेट कर रहा है आपको या आपका नाम,
सर आप देखिए इन पार्टियों के नेताओं की कितनी फेवरेट हूं मैं।
अलग अलग पार्टियों के लोग हैं, ऐसा नहीं कि एक ही पार्टी के लोग आपका नाम ले रहे हैं।
तो आप देखिए ना कि कितनी फेवरेट हूं मैं इनके, मेरे बगैर इनके इनका जीना मुश्किल हो गया है, सोना जीना खाना पीना मुश्किल हो गया है। तो ये दिन रात निद्रा में भी मुझे देखते हैं। तो आप सोचिए कि मैं इनके लिए कितनी महान हूं, मैं इनके लिए कितनी इंपॉर्टेंस रखती हूँ। वैसे देश की मुझे ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं, देश की जनता हमारी बहुत बहुत अच्छी है। देश मेरे बॉलीवुड के सेलिब्रिटी और देश की जनता, इनको सबको मुंह मुंह तोड़ जवाब देंगे। और अच्छे नेता भी हैं, ऐसे नहीं है। पूरे आम की पेटी में एक दो आम सड़े हुए हो तो जरूरी नहीं कि सारे आम सड़े हुए होते हैं, नहीं, बहुत अच्छे अच्छे नेता भी हैं। कुछ सड़े हुए आम हैं तो वक्त आने पर वो आम गल जाएंगे और निकल भी जाएंगे।
चलिए एबीपी न्यूज़ से चलिए एबीपी न्यूज़ से खास बातचीत के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
<laughs> आप समझ गए मेरी बात को जी, बहुत बहुत शुक्रिया।
तो ये थी rakhi sawant जिन्होंने हृदय नारायण दीक्षित के बयान पर अपनी नाराजगी जताई और उन्होंने नवजोत सिंह सिद्धू वाले राघव चड्ढा के बयान पर भी नाखुशी जाहिर की है और उन्होंने कहा है कि नेताओं को बचना चाहिए इस तरह से कंपैरिजन करने से पहले
और एक बात, मेरे जो हस्बैंड है रितेश कुमार सिंह, वो इन नेताओं को इतना मुंह तोड़ जवाब दे रहे हैं। उनके साथ में देश की जनता और हमारे बॉलीवुड सेलिब्रिटीज और बहुत सारे और भी नेता है, वो इन ऐसे ऐसे पाखंडी नेताओं को जवाब दे रहे हैं सोशल मीडिया पर।
सोशल मीडिया पर, हाँ, ट्विटर के जरिए।
यस जी जी जी, thank you thank you.
चलिए राखी, बहुत बहुत शुक्रिया। Cameraman Ravi Panchal के साथ Ravi Jain, A B P news, Mumbai.
A B P news आपको रखे आगे।